हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है target classes with harish sir में। इस वीडियो में Physical education से रिलेटेड कुछ most important top 20 question discuss करेंगे जो आगामी tgt और pgt के एग्जाम्स के लिए बहुत उपयोगी होंगे। और जो लोग भी हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे किसी भी नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोग को समय से मिल सके। तो शुरुआत करते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन की। फर्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर, ललिता बाबर का संबंध है, ये किस गेम से रिलेट करती हैं ये आपको बताना है। मुक्केबाजी से, एथलेटिक्स से, क्रिकेट से या फिर हॉकी से रिलेट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 21 जो राइट आंसर यहां पे होगा कौन से ऑप्शन के साथ में रिलेट करेगा। तुरंत आप लोग अपना राइट आंसर अपनी रफ कॉपी में क्लिक कर दीजिएगा, लिख लीजिएगा। जल्दी से ऑप्शन देखिएगा, आंसर आप लोग क्लिक करिएगा। कौन सा ऑप्शन आप लोग सही करेंगे जल्दी से बताइएगा। राइट आंसर क्या हो जाएगा? एथलेटिक्स के साथ में रिलेट करेगा, बी ऑप्शन राइट आंसर के साथ रिलेट करेगा, बी उत्तर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पिचर का संबंध किस खेल से है? जो पिचर है इसका संबंध किस खेल से है यह बताना है। बैडमिंटन से है, सॉफ्ट बॉल से है, फुटबॉल से है या फिर आपका डी ऑप्शन है हॉकी से है। बताइए पिचर का संबंध की बात की जा रही है, किस गेम से रिलेट करता है, क्वेश्चन पूछा जाता है यहां से। तो राइट आंसर यहां पे जितने भी लोगों ने लगाया है बी ऑप्शन सॉफ्ट बॉल, उनका उत्तर सही हो जाएगा, राइट आंसर के साथ में रिलेट करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुंभक का संबंध है, बताइए प्राणायाम, पद्मासन, हलासन या फिर ये सभी। इससे रिलेटेड हमने आपको तीन क्वेश्चन कंप्लीट कराए हुए हैं। कुंभक का संबंध यहां पे बताना है किससे होगा। रेचक के बारे में भी बताया जा चुका है, पूरक के बारे में भी बताया जा चुका है और कुंभक के बारे में भी बताया जा चुका है। तीनों मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। अगर क्वेश्चन पूछा जाता है तो यहां से एक क्वेश्चन बनने की संभावना रहती है एग्जाम में। तो यहां जो उत्तर रिलेट करेगा आपका हो जाएगा ए ऑप्शन के साथ रिलेट कर जाएगा। ए उत्तर इस क्वेश्चन का प्राणायाम के साथ में रिलेट करेगा, ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर की सबसे मजबूत पेशी है। कौन सी पेशी है जो मानव के शरीर की सबसे मजबूत पेशी है? जो सबसे मजबूत हड्डी मानी गई है वो कौन सी मानी गई है? जबड़े की मानी गई है, यानी ए ऑप्शन के साथ में रिलेट करता है आंसर, ए उत्तर राइट आंसर हो जाएगा। Most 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 important question है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, विश्व की प्रथम मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला कब स्थापित की गई? बताइए, विलियम वुंट के द्वारा स्थापित की गई थी, कब यह स्थापित हुई है? 1879, 1880, 1882 या फिर डी ऑप्शन है 1881। सही आंसर यहां पे क्या होगा क्वेश्चन नंबर 25 का?
तुरंत आप लोग राइट आंसर यहां पे क्लिक कर दीजिएगा। राइट आंसर क्या होना चाहिए क्वेश्चन नंबर 25, ऑप्शन आप लोग क्लिक करिएगा अपना। उत्तर 25 का जो हो जाएगा 1879। जितने भी लोगों ने अटेम्प्ट किया है ऑप्शन, उन सभी का आंसर राइट आंसर हो जाएगा, ए ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, ल्यूकोसाइट्स है। जो ल्यूकोसाइट्स है यह क्या है, डब्ल्यूबीसी है, आरबीसी है, या फिर ये दोनों हैं, या फिर इनमें से कोई नहीं। बताना है 26 ये किस ऑप्शन के साथ रिलेट करेगा, डब्ल्यूबीसी यानी white blood cells, RBC red blood cells. जीवन काल आपको बताना है कि इनका डब्ल्यूबीसी और आरबीसी का टाइम पीरियड कितना होता है। तो क्वेश्चन नंबर 120 जो होगा राइट आंसर यहां पे 26 का, सॉरी ए ऑप्शन है डब्ल्यूबीसी व्हाइट ब्लड सेल्स यानी श्वेत रुधिर कणिकाओं के साथ में रिलेट करेगा, ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आरबीसी का जन्म स्थान कहते हैं। बहुत पूछा जाता है ये क्वेश्चन, DSSSB में कई बार पूछा गया है। आप बताइएगा क्या होगा 27 नंबर का। और जो लोग भी चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें। जो भी पेड ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं nine six two one eight one nine two zero nine पर कॉन्टैक्ट करके फाइव हंड्रेड रुपीज का पेमेंट करके पेड ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें आप लोग को डेली पीडीएफ रूप में टेस्ट के लिए सीरीज दी जाती है और साथ में आपके लिए वर्तमान समय में जो प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड किए जा रहे हैं वो प्रैक्टिस सेट भी वहां पर प्रोवाइड किए जाते हैं और पीडीएफ जितनी भी टेन थाउजेंड प्लस क्वेश्चंस की वो सभी आपको तुरंत प्रोवाइड कर दी जाएंगे, साथ में ग्रुप से भी ऐड कर दिया जाएगा। बताइएगा आरबीसी का जन्म स्थान कहते हैं। 27 का जो होगा अस्थि मज्जा के साथ में रिलेट करेगा, ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। ध्यान रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। मास्टर ग्रंथि कहते हैं, कई बार आप लोगों ने पढ़ रखा है, मास्टर ग्रंथि किसे कहते हैं। अभी तक आठ क्वेश्चन आपने पढ़े हैं, आठों क्वेश्चन बहुत आसान थे, लेकिन यहां से क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में, क्योंकि आसान क्वेश्चन जब गलत होता है तो जो मेरिट लिस्ट होती है उसमें आपका अप्स और डाउन हो सकता है नाम में, तो इसलिए मेरिट लिस्ट में अपने आप को ऊपर लेके जाना है, तो इसलिए आसान क्वेश्चन सही करने हैं। मास्टर ग्रंथ कहते हैं यकृत, पीयूष ग्रंथि को, दोनों को, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो 28 का जो राइट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन के साथ में रिलेट कर जाएगा, बी उत्तर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंसुलिन हार्मोन का स्रावण होता है आमाशय से, अग्न्याशय, यकृत या फिर लीवर। 29। अब आसान के साथ साथ आपके टफ क्वेश्चन भी सही होने चाहिए, आसान क्वेश्चन तो गलत होने ही नहीं चाहिए, तो इसलिए इतनी मेहनत आप लोग करते रहिएगा, ओवर कॉन्फिडेंस से पेपर सॉल्व नहीं करना है। क्वेश्चन नंबर 29, इंसुलिन हार्मोन की बात की जा रही है तो अग्न्याशय के साथ में रिलेट करेगा, बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, बी उत्तर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, आर्थोलॉजी संबंधित या किससे रिलेट करता है? आर्थोलॉजी संधियों से रिलेट करता है, फार्टलैक से रिलेट करता है, आइसोमेट्रिक व्यायाम से रिलेट करता है, या फिर डी ऑप्शन पीयूष ग्रंथि से रिलेट करता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी आर्थोलॉजी संबंधित है, यह किससे संबंधित है तो ये बताना है आपको। ये ए ऑप्शन के साथ रिलेट करेगा या फिर आपका सी ऑप्शन यहां हो जाएगा। आप बताइए राइट आंसर क्या होगा, अपनी कॉपी में जल्दी से लिखिएगा। राइट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन के साथ में संधियों से रिलेट कर जाएगा। इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। पेड ग्रुप से जुड़ने के लिए कांटेक्ट करके पेड ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं। सिर्फ और सिर्फ फाइव हंड्रेड रुपीज का पेमेंट करना होगा। पेमेंट आप लोग इसी नंबर पर फोन पे, गूगल पे, अमेजन पे, पेटीएम अकाउंट पे या फिर किसी दूसरे के द्वारा भी पेमेंट करा सकते हैं और स्क्रीनशॉट भेज सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पोलो के खेल मैदान को कहते हैं। जो पोलो के खेल मैदान है उसको क्या बोला जाता है? डायमंड बोलते हैं, रेंज बोलते हैं, स्ट्रिप बोलते हैं, या फिर डी ऑप्शन है एरेना बोलते हैं। बताइए पोलो के खेल मैदान को क्या बोला जाता है? बहुत से लोगों से गलत हो सकता है इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? ये हो जाएगा डी ऑप्शन। बहुत से लोगों को लग रहा होगा क्वेश्चन का आंसर गलत है, लेकिन ये आंसर सही है। आप लोग सर्च करिएगा, इसका राइट आंसर डी ऑप्शन के साथ में रिलेट कर जाएगा, डी उत्तर राइट आंसर हो जाएगा। इसको भी आप लोग देखिएगा, पोलो को अन्य किस नाम से जाना जाता है, तब आपका राइट आंसर आपको पता चल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, इससे संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ध्यान रखिएगा खिलाड़ियों को किस गेम से रिलेट करेंगे आप। पूजा ढांडा संबंधित है, ये कौन से गेम से रिलेट करती हैं? गोल्फ से, रेसलिंग से, स्क्वैश से या फिर बास्केटबॉल से? बताइए। बत्तीस नंबर, ये किस गेम से रिलेट करती हैं? इनका नाम अगर आपने सुन रखा तो राइट आंसर आप तुरंत लगाएंगे। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर के साथ रिलेट करेगा, बी उत्तर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने राष्ट्रमंडल खेलों में भाग लिया, कब से भाग लिया? 1934, 1945, 1948 या फिर 1930। इसके पहले की वीडियोस अगर आप लोग देखना चाहते हैं तो यूट्यूब पर सर्च करिएगा physical education by Pankaj sir. जो भी पार्ट आप देखना चाह रहे हैं तो वो पार्ट आप लोग डाल दीजिएगा, वो पार्ट आपको तुरंत ओपन होकर मिल जाएगा। या फिर आप लोग अगर लिंक प्राप्त करना चाहते हैं तो कांटेक्ट कर सकते हैं इसी नंबर पर और लिंक प्राप्त कर सकते हैं।
क्वेश्चन नंबर 33, और पेड ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं तो पेड ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं। 33 का राइट आंसर हो जाएगा 1934, ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, ए उत्तर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 1958 में ब्रिटिश अंपायर गेम्स का नाम बदलकर क्या रखा गया था? इसका नाम बदलकर क्या रखा गया था बताइएगा। Commonwealth Games, Olympic Asian game या फिर सैफ गेम? 34 क्या सही आंसर करेंगे आप लोग? सही उत्तर आपका होना चाहिए। कितने क्वेश्चन 20 में से आपके सही होते हैं वो भी स्कोर करके अवश्य बताइएगा। राइट आंसर हो जाएगा यहां पे कॉमनवेल्थ गेम्स के साथ में, यानी ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, ए उत्तर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहले राष्ट्रमंडल खेलों में कितने देशों ने भाग लिया? तो पहले राष्ट्रमंडल खेलों में कितने देशों ने भाग लिया यह बताना है। 10, 11, 12 या फिर 13 देशों ने भाग लिया था। क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, पहले राष्ट्रमंडल खेलों की बात की जा रही है, तो यहां जो उत्तर हो जाएगा कितने देशों के साथ में रिलेट करेगा? 11 के साथ में रिलेट करेगा। बी उत्तर राइट आंसर होगा, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कॉमनवेल्थ गेम्स में गोल्ड जीतने वाली पहली भारतीय महिला है। 36 कृष्णा पूनिया तो नाम आपका दिया हुआ है, लेकिन ये किस गेम से रिलेट करती हैं ये आपको देखना है। बताइए, पूछे जाते हैं इस तरीके के क्वेश्चन, जितने भी मिले सन से रिलेटेड, इस तरीके से कथन से रिलेटेड सभी रट लीजिएगा। और जुलाई के बाद एग्जाम आप लोग का कंडक्ट कराया जाएगा। Question number 36 right answer Krishna Punia discus throw से रिलेट करती हैं, ये हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। यानी कॉमनवेल्थ गेम्स में गोल्ड जीतने वाली पहली भारतीय महिला का अगर बात की जाए तो कृष्णा पूनिया है। ये किस गेम से रिलेट करती हैं? डिस्कस थ्रो से रिलेट करती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, किस देश में अधिकतम बार राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन हुआ? उस देश का नाम आपको बता देना है। एक मिनट बताइए, भारत, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका या फिर ब्राजील? 37। वीडियो पसंद आ रहा तुरंत लाइक करिएगा, चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का कलेक्शन आपको चैनल पर Physical education से रिलेटेड आपको देखने के लिए मिलेगा। जो भी ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं कांटेक्ट करके ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसकी फीस सिर्फ और सिर्फ 500 रुपीज है। क्वेश्चन नंबर 37 बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सही उत्तर क्या होगा? सैंतीस नंबर बी ऑप्शन ऑस्ट्रेलिया के साथ में रिलेट कर जाएगा, बी उत्तर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। राष्ट्रमंडल खेलों में कितने देशों ने यानी कितने देश भाग लेते हैं ये बताना है आपको। 54, 50, 45 या फिर डी ऑप्शन 40 कंट्रीज पार्टिसिपेट करते हैं। बताइए कितने देश भाग लेते हैं। उत्तर यहां पे क्या ए होगा, बी होगा, सी होगा या फिर आपका डी ऑप्शन सही हो जाएगा। बताइएगा जल्दी जल्दी अपना राइट आंसर अपनी रफ कॉपी में लिखिएगा। 18 क्वेश्चन आपके कंप्लीट होने वाले हैं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ए उत्तर के साथ रिलेट करेगा, 54 इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है उनतालीस नंबर का क्वेश्चन, 2010 राष्ट्रमंडल खेलों में किस देश ने सर्वाधिक स्वर्ण पदक प्राप्त किए? भारत ने प्राप्त किए थे, पाकिस्तान, बांग्लादेश या फिर नेपाल। 39, what is the right answer for this question number 39? जितने भी क्वेश्चन आपको मिलेंगे, अगर आपने प्रैक्टिस सेट सॉल्व किए हैं प्रीवियस ईयर के, तो वहां से आपको कहीं ना कहीं क्वेश्चन देखने के लिए मिल रहे होंगे। राइट आंसर यहां पे इंडिया के साथ में रिलेट करेगा, भारत इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। आज के इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ रहा है, भारत ने किस वर्ष राष्ट्रमंडल खेलों में भाग नहीं लिया? ये चार ऑप्शन हैं और इसमें से क्वेश्चन पूछा जाता है, ध्यान रखिएगा। किस वर्ष भारत ने राष्ट्रमंडल खेलों में भाग नहीं लिया है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको नोट डाउन कर लीजिएगा आप लोग। 1980, 1960, 1981, 1986। तो यहां जो राइट आंसर हो जाएगा ये होगा आपका डी ऑप्शन, 1986 ऑप्शन के अकॉर्डिंग सही हो जाएगा, राइट आंसर होगा। तो ये थे आज के कुछ most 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 important top 20 question. Video पसंद आ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर पहली बार विजिट करना है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। जो भी पेड ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं कांटेक्ट कर सकते हैं nine six two one eight one nine two zero nine पर pankaj sir से। फाइव हंड्रेड रुपीज़ का पेमेंट करना होगा। फाइव हंड्रेड रुपीज़ का पेमेंट करके जैसे ही आप स्क्रीनशॉट सेंड करते हैं तुरंत आप ग्रुप से ऐड कर दिए जाएंगे। पेमेंट आप लोग इसी नंबर पर कर सकते हैं, फोन पे, गूगल पे, अमेजन पे, पेटीएम अकाउंट पे या फिर व्हाट्सएप पेमेंट भी कर सकते हैं। अगर आप ऑनलाइन पेमेंट नहीं कर पाते हैं तो किसी दूसरे के द्वारा पेमेंट कराकर स्क्रीनशॉट सेंड कर सकते हो। तो नए वीडियो में मिलते हैं कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार। पढ़ते रहिएगा, मेहनत करते रहिएगा, आपको सफलता अवश्य प्राप्त होगी।